एक चीज़ कहूँगा, क्योंकि आज वेडनेसडे है तो मैं ऑप्शंस के डेटा पॉइंट्स भी देख रहा था। मुझे ऐसा लग रहा है कि हर कोई ये मान के चल रहा है कि कल बड़ा गैप अप या बड़ा गैप डाउन मिलेगा। हो सकता है कल एक एंटी क्लाइमैक्स आ जाए मार्केट में। मतलब हर कोई ये मान के चल रहा है ना कि कल बहुत बड़ा दिन होगा और बहुत बड़ा गैप अप या डाउन मिलेगा। क्या स्मार्ट ट्रेडर एक्चुअली प्रिपेयर कर रहा है एक, और क्योंकि उसकी वजह से प्रीमियम हाई है, क्योंकि अब एक इवेंट है इसको और इवेंट का प्रीमियम है। देखिए आज ऑप्शंस के आंकड़े देखिए आप, और बहुत इंटरेस्टिंग है। आज आप टॉप ट्रेडेड ऑप्शंस में देखेंगे ना, कॉल और पुट दोनों के प्रीमियम गिरे हैं आज। इवन when market एकदम तेज था तब भी कोई कॉल के प्रीमियम में जंप नहीं था, और इस समय तो कॉल के प्रीमियम काफ़ी नीचे हैं। और एक चीज़, ये पुट कॉल और पुट देखिए, सत्रह दो सौ दो सौ पचास समझ में आता है, सत्रह एक सौ पचास तो बिल्कुल ऑलमोस्ट एट द मनी है, वहाँ पर भी बिल्डअप है और काफ़ी बिल्डअप है, इकतालीस लाख का बिल्डअप है। सत्रह दो सौ की कॉल में पचास लाख का बिल्डअप है, और सत्रह ढाई सौ तक की कॉल देखिए उसमें इकतालीस लाख का बिल्डअप है। और एक इंटरेस्टिंग चीज़, <clears throat> जैसे मैं क्योंकि खाली बिल्डअप से कुछ फर्क नहीं पड़ता, सत्रह ढाई सौ की कॉल सिर्फ अट्ठाईस रुपये, सत्रह दो सौ की कॉल सिर्फ पैंतालीस रुपये, और इवन सत्रह एक सौ पचास की कॉल सिर्फ सत्तर रुपये। तो मतलब एक कॉल राइटर को इस लेवल का कन्विक्शन चाहिए कि सत्रह दो सौ बीस तीस के ऊपर आप नहीं जाएंगे। और दूसरी तरफ वहीं आप इवन पुट्स के आंकड़े देख लीजिए, पुट्स में भी सत्रह एक सौ में अच्छा कन्विक्शन है खैर, लेकिन एक सौ पचास और दो सौ के पुट में भी बिल्डअप है। वो तब होता है जब आप मैक्सिमम प्रीमियम ईट करना चाहते हो तभी, वरना सत्रह एक सौ पैंतीस के पुट में आप सत्रह दो सौ की पुट बेचेंगे, ठीक है ना, क्योंकि आपको एक सौ सात रुपये मिल रहे हैं वहाँ पर, और इंट्रिंसिक की जो वैल्यू है वो आप पूरा ईट करना चाहेंगे। तो मुझे लग रहा है कि आज खाली ऑप्शन डेटा के हिसाब से अगर मैं जाऊँ आज सत्रह ढाई सौ निकालना मुश्किल होगा निफ्टी के लिए, और नीचे मुझे लग रहा है कि सत्रह हज़ार भी तोड़ना मुश्किल होगा। तो एक शायद एक दायरा सा बन जाए अब, और ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन के लिए मार्केट को खबर चाहिए, ब्रेकआउट के लिए अच्छी खबर चाहिए। बैंक निफ्टी पे आइए, बैंक निफ्टी बहुत इंटरेस्टिंग है। चालीस हज़ार से चालीस दो सौ की सुबह हमने बात की थी कि बड़ी रेजिस्टेंस है और वो प्ले आउट हुई है, वो आपकी स्क्रीन पर विजिबल है कि चालीस हज़ार के ऊपर आप निकले सुबह, लेकिन टिक नहीं पाए, चालीस हज़ार पचासी से थोड़ा फिसले, लेकिन लोअर लेवल पर सपोर्ट भी है। तो चालीस से चालीस दो सौ का एक बड़ा रेजिस्टेंस जोन है, और चालीस हज़ार की कॉल और पुट दोनों देख लीजिए आप। मुझे लग रहा है कि दोनों पर आज ऑप्शन राइटिंग हुई है। निफ्टी बैंक की चालीस हज़ार की कॉल और चालीस हज़ार के पुट, दोनों में कंबाइंड ओपन इंटरेस्ट आज करीब करीब सत्तर लाख शेयर जुड़े हैं। ये चौबीस हज़ार चालीस हज़ार की पुट देखिए, इसका प्रीमियम देखिए आप दो सौ अट्ठारह रुपये के करीब, और करीब पच्चीस परसेंट गिरा है प्रीमियम। और चालीस हज़ार की कॉल का प्रीमियम भी गिरा है, जबकि बैंक निफ्टी ऊपर है लेकिन प्रीमियम गिरा है उसका, प्रीमियम करीब करीब सात परसेंट नीचे है और वही दो सौ पंद्रह रुपये के करीब, तो चार सौ रुपये के करीब कंबाइंड प्रीमियम है। तो मुझे लग रहा है कि एक स्मार्ट ट्रेडर ने जो है कोशिश की है आज की इस मार्केट को एक ऑप्शन राइटिंग के थ्रू प्ले किया जाए। हो सकता है कि कल मार्केट एक आपको एंटी क्लाइमैक्स दे दे, मतलब हर कोई उम्मीद कर रहा है कि कल बड़ा मार्केट में मूव आएगा, लेकिन एटलीस्ट ऑप्शन राइटर की तरफ से तो ऐसा कोई इंडिकेशन मिल नहीं रहा है मुझे।